Hello all, वो कौन लोग होंगे जिनको ये current pandemic, जो situation है हमारे दुनिया पे अब, वो affect नहीं करेगी, वो virus affect नहीं करेगा या minimum affect करेगा? ये बार तो हम सब जानते हैं कि हर किसी को ये चीज इनफेक्ट नहीं करने वाली है, तो वो कौन ब्लेस्ट लोग होंगे जिनको ये pandemic, ये virus affect नहीं करेगा? और सबसे बड़ा question ये है कि हम वो कैसे हो सकते हैं? ये जो हमारी सुष्टी है, जो universe है, ये governed होती है, ये चलती है laws of universe, laws of energy के हिसाफ से, अब ये law of energy समझने के लिए हमारा first question हो सकता है, कि energy हमने तो कभी देखी नहीं है, हमको तो पता नहीं है, देखे हम वो बहुत चीज़ें use करते हैं, जो हमने देखी नहीं है, पर because हमने use क करते हैं, जैसे electricity, बिजली हमने देखी नहीं है, हमको ये पता है कि उसका use कैसे, AC कैसे on करते हैं, आपका TV कैसे on कर सकते हैं, ये हमने सीख लिया है, solar power, कैसे बनता है, हमको नहीं पता है, पर हमें ये पता है कि solar power, सूरच से एक रोचनी आती है, जो सूरच की किरनों से, हम बिजली बना सकते हैं, और उसको हम कैसे अपने घर पे या कहीं पे भी offices में use कर सकते हैं, हमने वो सीखा है, हमने वो देखा नहीं है, solar power हमने देखा नहीं है, वैसे ही wifi, हमने देखी नहीं है, wifi क्या होता है, कैसे बनता है, कैसे हमारे घर तक उसका wifi router में वो आता है, हम सीख बन आपाद शकति हम कोसमिक अनर्जी का आना वन तो हम खतम हमें समझना है कि आखर क्रान शक्ति हर्पाइज हैं क께 सकत्ति हमको कुझ समक्ने कंडंहां सब्सक्राइब एक यह संद्सक्राइब और जादा आए, जितनी बार हमें एक thought or emotion आता है, हम दिन में हमको 60,000 thoughts आते हैं, जितनी बार वो thought or emotion हमारे मन में आते हैं, हमारे अंदर से एक vibration emit होती है, एक spandan हमारे अंदर से आता है, जो एक तरह का एक energy field हमारे आसपास बना देता है, इस फील्ड को औरा कहते हैं, तो जो ये औरा होती है, वैसी ही situations हम अपनी life में ला लेते हैं, ये हमारा वो meter है, जिसके हिसाब से हमारी life में चीजें चलती हैं, हमारे life में अच्छा पैसा उसे हिसाब से होता है, अच्छे लोग उसे हिसाब से होते हैं, अच्छी health हमारी उसे ह का proportional amount है तो सबसे important यह हो जाता है कि आखर यह और मैनेज कैसे होती है अज का सबसे hot topic है कि हम अपने आपको protect कैसे करें कि हमारी एनरजी उस लेवल पे रहे कि हम immune रहे हमारी energy field हमारे आभा मंडल के अंदर कुछ भी वैसा ना आए जो हमारे लिए negative हो तो अगर हम protection की बात करते ह है तो और चार P is important आजाते हैं P alphabet protection का first सबसे important P है pure intention शुद्ध भावना जबकि भावना शुद्ध है तो आपकी energy हमेशा high होती है शुद्ध भावना का मतलब मैं भी जीतूं दुनिया में हर कोई जीते win-win situation जितना हम ज्यादा शुद्ध भावना का उप्योग is not the correct word जितना ज्यादा practice करेंगे पहले initially हमको practice करना पड़ेगा क्योंकि हमको कहींने कहीं school days में इसिखाया गया कि अगर मैं first तो किसी को second आना है I mean just imagine अगर सब थीक है सब नहीं जितने भी candidates सब भी first आ जाए क्या हो गया यह जो win and lose कि हमको formula बताई गया उससे हमको उपर आना है और आज तो situation भी वह कि हमको किसी को भी नहीं चाहिए कि यह वाला particular virus हो even the person जिसके साथ हमारी नहीं बनती है उसको भी ना हो क्योंकि अगर एक को भी है तो सब को होने का फिर चांस है तो pure intention शुद्भावना first P of protection second positive mindset अब positive mindset के लिए मैं आपको बोलू अच्छा है अच्छा सोचो बह अगर वो fearful होने में अगर वो डरने में हमारी energy कम हो रही है हमारी aura कम हो रही है हमारी वो field कम हो रही है अगर यह equation यह calculation हमको समझ आ गया तो हमारा यह definitely काम बनता है कि हम यह decide करे हम यह सोचें कि इसको change कैसे करना है इसको shift कैसे करना है shift कैसे करना है shift आप easily सबसे easiest चीज आपक कि मुझे पकड़ लेगा तो अपने वो ग्रैटिटीव अपने वो शुक्र याद कर लीजे कि आपके साथ लाइफ में क्या क्या अच्छा हुआ है एक दो तीन चाहर चीजे भी अच्छी है उसको रिपीटेडली याद कीजिए यह आपका जो आपका जो औरा है जो फ्रिक्व प्रेशनल फ्रिक्वेंसी जितनी बार आप इस चीज का शुक्र करेंगे कि थैंक यू गॉड मेरे साथ यह अच्छा हुआ था कभी को हुआ था ड़सिंट मैटर आज आब याद कर लीजिए बार बार याद कीजिए जितनी बार याद करेंगे देखिए 60,000 थॉट्स हैं उ लंग कपैसिटी बढ़ाने का सबसे इजिएस्ट का option ही नहीं है यही option है कि आप अपना breathing exercises बढ़ाए अगर आपने start नहीं करी है तो अभी आप प्लीज अपना breathing exercise start कीजिए प्रानायम वही होता है डीप ब्रीधिंग प्रानायम हो गया अनलोम विलोम प्रानायम हो गया कपा प्रानायम कर लीजे और फोर्थ प्रेयर्स प्रेयर वह भाशा है जो आप अपने जिसमें भी आपका विश्वास हो आपको उस डर से बहार निकाल लेगा तो collective prayers definitely हमारा और बहुत बढ़ा देता है हमारी वह energy field बढ़ा देता है cosmic energy का inflow हमारे अंदर बढ़ा देता है तो protection के चार पीस first is our positive mindset, pure intention, pranayam and prayers we have to do it so that हम वो blessed बंदे हैं जिसको यह pandemic affect नहीं करेगा यह minimum affect करेगा take care thank you